दिखे ओवेशी, ओवेशी के DNA ही भारत के लिए खत्रा है, ओवेशी के DNA में ही भारत का खत्रा है, भारत के लिए खत्रा है, क्योंकि मोहन भागवत जी ने जो बात कहा, वो दो सो परतीशत सही कहा कि हिंदुओं को अब समय आ गया है एक जुठ होने का क्योंकि ये अबेशी जैसे जितने लोग हैं वो कोई कहते हैं आठ सौ साल का मेरा रहा है राजपाट फिर मैं आउंगा ओवेशी इस पर क्यों नहीं बोलते हैं और एक चीज और जान ले देश का लोगतंत्र ओवेशी तभी तक सुरक्षित है जब तक यहां पर सनाथनियों का बहुमत है जिस दिन सनाथनियों का बहुमत खतम होगा ओवेशी की मन imagin पूड़ा होगा यह रहुल गान्धी के दूसरे भाई बन गये हैं वेसी, जैसे रहुल गान्धी के जुबान पर नहीं आती, कि 62 के जुद्ध में पंडित नहरू ने 34,000 बड़ किलो मिटर की चर्चा क्यों नहीं करते और जब से मोदी जी की सरकार आई है कोई माय का लाल नहीं है राहूल गांदी भी तो गय थे चाइना बोर्डर पर एक साइकलिस्ट लड़की जाके कही ये तो यहां करके ब्यान दे दिये वही ओवेसी है ब्यान बहादूर मत बने मोदी के राज में एक इंच जमीन न कोई लिया है न ले ले देंगें लेकिन 34,000 बड़ किलो मिटर जमीन उस पर तो कभी चर्चा करो ओवेसी या टुक्रे टुक्रे गैंग या राहूल गांदी अपने देखा होगा कि जाडखंड में एक विशय उठा था उसके बाद कई राजियों में उस विशय को देखा गया कि जाडखंड में हैमंद सुरेन के राज में इसलामिक कानून चल रहा है वहां सुकरवार को छुट्टी हो रही है इस कुलों में जो मुसलिम बाहूल है और ये मुसलिम बाहूल हैमंद सुरेन के राज में हुआ जब से हैमंद सुरेन आये खुली छूट्ट और वहां आदिवाशियों का जो हाया कि 44% थे आज 28% हो गए इसलिए NRC जाडखंड में अती आवेसक है बंगाल में आवेसक है आशाम में आवेसक है वैसे तो NRC पूरे देश में लगनी चाहिए क्योंकि हर नागरिक का अपना एक आइडेंटी कार्ड होनी चाहिए वो सही है गलत है भई आइडेंटी कार्ड होगा तब ही तो हम जान पाएंगे है NRC को ले करके जो अवेसी जैसे लोग हैं वही लोग हला बोलता हैं लेकिन अब देश के लिए जरूरी है देश के लिए इसलिए जरूरी है कि बिदेशी गुस्पैठिये धीरे धीरे कबजा कर रहे हैं और राहुल गांधी अवेशी जैसे लोग इस पर जुबान चुप है तो कितना अब है क्या कल तो रिजल्ट आ जाएगा इस समय तक लेकिन हरियाना में कांग्रेस कहा जड़ रही है क्यों कांग्रेस कहती है कि हम वापसी आएगा हरियाना में लड़ रहे हैं तो हुड़ लड़ रहे हैं चुनुती के साथ इनमें दम नहीं था कि हुड़ को नकार सकते थे वहां तो हुड़ कांग्रेस है राहुल कांग्रेस नहीं है भारतिय कांग्रेस नहीं है इन्सी नहीं ह है वहां हुड़ा है और कल रिजल्ट आ जाएगा सब के सामने में देख लेंगे एक अंतीन सवाल जम्मु कश्मी चे जुड़ा हुआ फारुक अब्दुल्ला साथ कह रहे हैं कि हम लोग जीत रहे हैं सरकार बना रहे हैं कॉंग्रेस के साथ इसके अलावा महभुवा मुक्ति पार्टी को भी कहाएं कि अगर वोच आहें तो भी आ सकती है इस तरी की बातिक जारिया क्या आपको लगता है वहां मुक्ति भारत में ये टुक्रे टुक्रे गैंग जो भारत के खिलाफ समय समय पर कि कश्मीर हो या कश्मीर के बाहर ये लोग कौन है फारुक अब्दुल् महबुबा मुप्ति भारत बिरोधी पाकिस्तान समर्थक पत्थर बाजों की और राहुल गांधी इन दोनों के समर्थक इन में हिम्मत नहीं हुई कि 370 धारा यानि उनकी सरकार आएगी ये 370 धारा हट आईगे राहुल गांधी की चुपी उनका समर्थन समय कल तो सबका आ जाएगा लेकिन देश जम्मु कश्मीर के चुनाव पर देखेगा कि राहुल गांधी के नत्रित में कैसे भारत बिरोधी ताकत एक हो रहा है अब वैसे अगर कहें महबुबा मुफ्ती और फारुक अब्दुल्ला अपनी राग बजाएं लेकिन जम्मु कश्मीर में कांग्रेस हार चुकी है मैं डंके की छोट पे कहता हूँ कांग्रेस पार्टी बहुत बुरी तरह से हार रही है बीजेपी से और बुरी तरह से हार रही है ये चुनावती के साथ आज मैं कह रहा हूँ ये राजनितिक बिसलेशन नहीं है बलकि राहुल गांधी के नकारतमक सौच का